हेलो एवरीवन, मैं हूं निधि, आप सबका स्वागत करती हूं NidhiKitchenLifestyle channel पे। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक और हेयर रेमेडी लेके आई हूं जो कि आपके सफ़ेद बालों को बिल्कुल जड़ से काला बना देगा। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आज मैं यूज़ करने वाली हूं GreenTea की। जी हाँ गाइस, आप भी हैरान हो जाएंगे और इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आया है, तो इसलिए मैं सोची कि आपके साथ मैं शेयर करूं। बहुत ही natural tarika है अपने सफ़ेद बालों को जड़ से काला बनाने का। तो सबसे पहले तो मैं अपने वाइट हेयर्स आपको दिखा देती हूँ, ग्रे हेयर्स दिखा देती हूँ। बहुत लोग के क्वेश्चन होते हैं कि मेरी एज कम है, मेरी एज कम नहीं है गाइस, और मैं, मुझे भी वाइट हेयर्स है। मैं आप लोग को दिखा रही हूँ, ये देखिए मेरे भी वाइट हेयर्स हैं गाइस। आजकल प्री मैच्योर ग्रे हेयर्स की भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। वैसे मेरी एज हो चुकी है कि मेरे भी वाइट हेयर्स हों। तो चलिए आज मैं आपको एक रेमेडी बताती हूँ जो कि आप हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला है। तो सबसे पहले हमें ले लेना है यहाँ पे एक ग्लास इतना गर्म पानी, हॉट वाटर मैं यहाँ पे ले ली हूँ, और इसमें मात्र एक मैं GreenTea bag यहाँ पे डालने वाली हूँ। तो मैं लिप्टन का GreenTea ले रही हूँ, आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। तो ये मैं टी बैग इसमें डाल दी हूँ गाइज़। अब मैं नेक्स्ट प्रोसीजर आपको बताती हूँ कि मैं क्या करने वाली हूँ। तो मुझे लेना है यहाँ पे लोहे का एक वेसल, ये मैंडेटरी है, आपको लोहे का बर्तन यहाँ लेना ही लेना है गाइज़। तो मैं यहाँ पे नुपुर का हीना यूज़ कर रही हूँ जो कि मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है। तो अपने हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे ले लेना है। मैंने चार स्पून भर के लिया है। और गाइस मैं यहाँ पे आंवला पाउडर ऐड करने वाली हूँ। तो अगर आपके पास घर का पिसा हुआ आंवला पाउडर हो तो वो भी आप ले सकते हैं। मैं मार्केट वाला ले रही हूँ। तो मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच आंवला पाउडर ऐड कर दूँगी। गाइज़ अगर आप चाहें तो आप इसे रोस्ट करके भी यहाँ पे डाल सकते हैं, बट मैं आज बिल्कुल ही सिंपल तरीका से आपको बता रही हूँ और इसका रिज़ल्ट भी बहुत ही अच्छा आया है। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब हमने जो GreenTea बनाया है ना, बस उस पानी को लेके हमें यहाँ पे GreenTea को लेके हमें यहाँ पे मिक्स करना है इस हीना को। जी हाँ गाइस, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है और बहुत ही अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। अगर गाइस आपको लगता है कि ये पानी कम पड़ रहा है तो वापस इसी में आप पानी ऐड कर लें। मीन्स ये टी बैग रहेगा ही उस कप में और, और पानी ऐड कर लें और इसे बहुत ही अच्छे से स्मूथ एक पेस्ट बना के रेडी कर लें। गाइज़ अब मैं आपको बता रही हूँ कि अब मैं इसे ढक के ओवरनाइट रखने वाली हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप अगर ओवरनाइट नहीं रखना चाहते तो छः से सात घंटे के लिए आप इसे रख दें, ताकि ये आयरन के, आयरन वेसल के कांटेक्ट में आके बहुत ही अच्छे से रिएक्ट कर जाए। तो गाइस मैं इसी तरह इसे ढक के रख दूंगी ओवरनाइट। नेक्स्ट डे मैं आपको दिखाती हूँ कि इसका जो कलर है वो कैसे चेंज हो गया है और इसमें मात्र मुझे एक इंग्रेडिएंट और ऐड करना है। तो गाइस ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल इस तरह से ये मेहंदी हो चुका है। अब गाइस मात्र मैं एक इंग्रेडिएंट और ऐड करने वाली हूँ, वो है यहाँ पे नील पाउडर, जिसे कि हम बोलते हैं इंडिगो पाउडर। ये बहुत ही अच्छा वर्क करता है और ये कोई डाई नहीं है गाइस, ये बिल्कुल आप दिमाग से हटा दें कि ये डाई है, बिल्कुल भी डाई नहीं है। जैसे कि हीना पाउडर है ना, बिल्कुल उसी तरह ये हमारा इंडिगो पाउडर भी है। तो गाइस मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच इंडिगो पाउडर ले ली हूँ, इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा थिक हो रहा है तो इस स्टेज पे आप नॉर्मल पानी ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे वन स्पून कॉफ़ी पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं कुछ भी नहीं ऐड की थी और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दी हूँ। गाइस इसे मैं ढक के रख दूंगी टेन मिनट्स के लिए। टेन मिनट्स के बाद इसे मैं अप्लाई करने वाली हूँ अपने हेयर्स पे। तो गाइस चलिए अब अप्लाई कर लेती हूँ। और गाइस मेरी रूट्स पे बहुत ज़्यादा सफ़ेद होते हैं तो मैं इसे रूट्स पे अच्छी क्वांटिटी में इसे लगाना स्टार्ट करूँगी। तो गाइज़ आप जब भी इसे अप्लाई करें तो रूट्स पे पहले अच्छी तरह से लगा लें और उसके बाद पूरे हेयर लेंथ पे लगाएं। तो मैं चलिए स्टार्ट करती हूँ अभी लगाना। और गाइज़ इसे लगाने का तो बहुत ही अच्छा टाइम है कि सुबह सुबह आप बस चाय पी लें और इसे लगा लें फटाफट और घर का सारा काम कर लें, क्योंकि इसे लगाने के बाद एटलीस्ट आपको तीन घंटे के लिए रखना ही रखना है। जी हाँ गाइस, तीन घंटे के लिए आपको रखना ही रखना है। तो देखिए मैं इस तरह से कोम कर ली हूँ पहले अपने हेयर्स को। अब मैं हेयर डाई ब्रश जो आता है ना उससे लगा रही हूँ। आप चाहे तो आप हाथों से भी लगा सकते हैं, क्योंकि मैं भी थोड़ा तो पहले रूट्स पे लगा लेती हूँ ब्रश से, उसके बाद मैं लगा लेती हूँ हाथ से, क्योंकि हाथ से मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल होता है। अगर गाइस आप भी चाहते हैं कि आपको मैं शो करूँ कि कैसे मैं हीना को अपने बालों पे लगाती हूँ, तो गाइस अगर आप भी चाहते हैं कि बिना किसी के हेल्प लिए अपने बालों पे अच्छी तरह से हीना कैसे लगाएं, तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। आप एक बार कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा, तो मैं आपको अच्छी तरह से बता दूंगी कि अपने से खुद कैसे लगा सकते हैं हीना को, और वो भी बिना किसी के हेल्प लिए गाइस, और लंबे हेयर्स पे। तो गाइस इस तरह से मैं पूरे हेयर्स पे अच्छी तरह से पहले रूट्स पे लगा लूँगी, उसके बाद पूरे हेयर्स पे लगा लूँगी और एक बन बना लूँगी। तो आगे मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे मैं बन बना के इसे रेडी <laughs> कर लूँगी। और तीन घंटे के लिए, मिनिमम तीन घंटे के लिए इसे छोड़ दूँगी। उसके बाद केवल और केवल नॉर्मल पानी से मैं वॉश करूँगी। तो गाइस मैं आपको दिखा दूँ, इस तरह से मैं बन बना ली हूँ। अब नॉर्मल पानी से मैं तीन घंटे के बाद इसे वॉश कर लूँगी और दिन भर मैं कुछ भी नहीं लगाऊंगी बालों पे, और रात को मैं अच्छी से वाइलिंग करूँगी। नेक्स्ट डे मैं शैम्पू करूँगी। रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, एक बार ज़रूर आजमाइएगा।